Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं चूहा भगाने का एक ऐसा रामबाण उपाय आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आज तक आपने नहीं देखा होगा और ये हंड्रेड परसेंट काम करती है। इसके इस्तेमाल करते ही आप देखेंगे चूहा तुरंत ही घर से बाहर भाग जाती है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चूहा एक ऐसा जिद्दी जीव है जो जिसे हम घर में आने से रोक तो नहीं सकते हैं, लेकिन अगर घर में रहती है तो ये काफ़ी उपद्रव मचाते हैं। खाने पीने की चीज़ों के साथ साथ महंगे महंगे कपड़े, फर्नीचर कुतर डालते हैं। साथ में अगर मिट्टी का फर्श है तो आप देखेंगे छोटा छोटा बिल भी बना देता है। चूहा अगर घर में है तो बीमारियां बहुत ज़्यादा फैलती है क्योंकि गंदगी बहुत ज़्यादा करता है। तो इसलिए चूहा को घर से बाहर भगाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप दवाई डालते हैं तो उसके कई नुकसान होते हैं। एक तो अगर घर में छोटा बच्चा है तो गलती से अगर बच्चों ने दवाई उठा के मुंह में डाल लिया तो कुछ भी हो सकता है। दूसरा, चूहा दवाई खाने के बाद कई बार घर के अंदर ही छुपे रह जाता है और जिसकी वजह से मर जाता है और फिर बदबू देता है घर में। तो फिर घर के हर एक कोने की हमें चेक करके साफ़ सफाई करनी होती है, तो इससे समय की बर्बादी होती है, हम परेशान भी होते हैं। ये जो मैं सॉल्यूशन बताने वाली हूँ इससे चूहा मरेगा नहीं, बस डर के भाग जाएगा। इस सॉल्यूशन को खाते ही उसे काफ़ी तकलीफ़ होने वाली है और फिर वो घर से बाहर भागेगा। तो हमें ले लेना है कोई भी प्लास्टिक का बर्तन, प्लास्टिक का या फिर स्टील का कोई ऐसा बर्तन लीजिएगा जिसे आप खाने पीने में यूज़ ना करते हो। तो इसमें रखना है हमें एक चौथाई चम्मच हल्दी। हल्दी हर तरह की कीड़े मकोड़े या फिर चूहे को भगाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है क्योंकि हल्दी की स्मेल काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, तो इसलिए हमें एक चौथाई चम्मच हल्दी रखना है। साथ में रखना है लगभग ढाई चम्मच जितना गेहूं का आटा। आप गेहूं के आटे की जगह पे मकई का आटा या फिर बेसन आप ले सकते हैं या फिर मैदा भी ले सकते हैं और इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। जितना आपको इस सॉल्यूशन को बनाना है, जितनी जगह पे रखना है, आप उसके हिसाब से कम ज़्यादा ले लीजिए। अब इसमें मैं रखी हूँ फिटकरी का पाउडर। एक छोटा सा फिटकरी का ढेला ले लीजिए और उसको पाउडर बना के फिर रखना है। पूरी तरह से पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा हो जाए तो भी चलेगा। और अब रखना है इसमें हमें धागे, जो रील होती है ना जिससे हम कपड़ों की सिलाई करते हैं, तो उसके धागे को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लीजिए और उसे मिक्स कर देना है। चूहा को हर चीज़ को कुतरना या फिर कुछ ऐसी चीज़ें खाना बहुत ज़्यादा पसंद होती है। जैसे कपड़े आप देखते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर घर में चूहा है तो वो कपड़ों को ही नुकसान करती है। तो इसलिए जब धागा डालेंगे, चूहा खाएगा तो उसे खाने में अच्छा लगेगा, लेकिन खाने के बाद जो फिटकरी हम रखे हैं और हल्दी रखे हैं, इससे उसे काफ़ी दिक्कत होने वाली है। अब लास्ट में इसमें रखी हूँ एक चम्मच घी। तो हल्का सा घी को गर्म करके और अच्छे से इसमें मिक्स कर लीजिए। घी की खुशबू से चूहा दौड़े दौड़े आता है खाने के लिए। अगर आप घी नहीं रखना चाहते, कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, बस स्मेल ना हो वो वाला लीजिएगा, क्योंकि चूहा को दूर से ही स्मेल पता चल जाती है और कुछ ऐसी स्मेल अगर आई तो फिर वो खाने के लिए नहीं आएगा। लेकिन घी की खुशबू जो है वो उसे अच्छी लगती है, तो इसके लिए घी आप रख सकते हैं।
और अब पानी की मदद से इसका एक डो तैयार करना है। तो ना ही ज़्यादा हार्ड डो हो और ना ही बिल्कुल सॉफ्ट। तो जैसे हम रोटी के लिए डो तैयार करते हैं वैसा ही डो तैयार कर लेना है। और अब हमें लेना है रील का जो रोल होता है वो लेना है, जिसमें धागा लगा हुआ रहता है ना, तो धागा ख़त्म होने के बाद जो अंदर से एक रोल निकलती है तो उसके छोटे-छोटे हमें टुकड़े कर लेने हैं। तो कटर की सहायता से या चाकू की सहायता से आप इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए। जैसा कि मैं बताई हूँ कि चूहा को कुतरना बहुत अच्छा लगता है, जैसे कि प्लास्टिक हो गया या कपड़े हो गए, शूज़ हो गए। तो जब हम इसमें लपेट के देंगे सॉल्यूशन को खाने के लिए तो चूहा इसे खाने के लिए आएगा और साथ-साथ सॉल्यूशन को भी खाएगा और खाते ही उसे काफ़ी दिक्कत होने वाली है। यहाँ पे कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा, जैसे आप इस सॉल्यूशन को बना के रखते हैं किचन में, घर में, तो आप खाने पीने की चीज़ों को छुपा के रख दीजिएगा, क्योंकि खाने पीने की चीज़ें आसानी से मिल जाएगी चूहा को तो फिर सॉल्यूशन को बिल्कुल भी नहीं खाएगी। तो इसलिए खाने पीने की चीज़ों को छुपा के रखिएगा। साथ में कूड़ा कबाड़ घर के अंदर बिल्कुल भी ना रहने दें, क्योंकि कूड़ा कबाड़ में ही चूहा छुप के बैठा रहता है और फिर धीरे-धीरे उनका परिवार बढ़ता है और ये फिर घर में उपद्रव मचाते हैं। और शाम के टाइम में डस्टबिन जो है उसे अच्छे से ढक करके रखें और बाहर निकाल दें, जिससे कि चूहा को खाने पीने का एक भी टुकड़ा ना मिले, फिर वो सॉल्यूशन को ही खाएगा। घर को जितना आप साफ़ सुथरा रखेंगे, चूहा को छुपने की जगह कम मिलेगी, तो वो घर के अंदर नहीं रहेंगे। और आप लगातार इस सॉल्यूशन को बना के और कई बार जब आप रखेंगे ना तो चूहा डर से घर से बाहर निकल जाएगी और फिर कभी लौट कर नहीं आएगी। बहुत ही बढ़िया सॉल्यूशन है। तो आप देख सकते हैं जितना भी रील का जो छोटे-छोटे रोल हमने काटे थे उसमें मैं लपेट दी हूँ अच्छे से। और अब इस तरह से मैं गोलियाँ बना लेती हूँ जो थोड़ा सा बच गया है सॉल्यूशन। अगर आपके पास रील का वो रोल नहीं है तो आप इसको ऐसे ही छोटे-छोटे बॉल्स बना के और फिर आप हर जगह रख सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया सॉल्यूशन है, एक बार बना के और ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। हंड्रेड परसेंट ये काम करती है। और अब इसको मैं हर एक कोने में रखूँगी, जैसे जहाँ बर्तन रखते हैं गैस स्टोव के नीचे, और जहाँ पे भी आपको लग रहा है कि चूहा ने बिल बना दिया है तो वहाँ पे आप इसके एक एक बॉल को रख दीजिए। ध्यान रखिएगा मेन गेट पे तो दो तीन ज़रूर ही रख दीजिएगा, क्योंकि चूहा बाहर से ही घर के अंदर आती है। शाम होते ही खिड़की या दरवाजे ज़रूर ही बंद रखिएगा, क्योंकि शाम को जब लाइट ऑफ करते हैं तो उसी समय चूहा घर के अंदर आती है। दिन में तो बहुत ही कम दिखाई देते हैं, दिन में छुप के बैठे रहते हैं। तो इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो चूहा घर के अंदर नहीं आएगी। और अगर घर के अंदर छुपा हुआ है तो इस सॉल्यूशन को खाने के बाद उसे काफ़ी दिक्कत होने वाली है और वो घर से बाहर हंड्रेड परसेंट भागेगा।
तो मैं एक एक बॉल्स को हर जगह रख देती हूँ। तो किचन में रख दी हूँ, अब किचन के गेट पे रख के फिर मेन गेट पे ज़रूर रखना है। स्टोर रूम है जहाँ पे आप अनाज स्टोर करके रखते हैं तो वहाँ काफ़ी सारा आप रख सकते हैं। और रखने के बाद आप कई दिनों के लिए छोड़ दीजिएगा, ये बहुत जल्दी हार्ड नहीं होती है, सूखती नहीं है, तो आप कई दिनों के लिए छोड़ दीजिएगा जिससे कि चूहा डर से वहाँ पे जाए ही नहीं। कैसा लगा आपको आज का टिप्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। Bye bye, take care.